दोस्तों, अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो एक नया tv खरीदने का मन बना रहे हो, बट एक tv ऐसा चाहते हो आप जो लोअर कॉस्ट में हो और विदाउट कॉम्प्रोमाइज़ हो specs पर, तो ये वीडियो आपके लिए है। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं बता दूं कि ये tv OnePlus जैसे ब्रांड, जो कि आज की तारीख में एक प्रीमियम ब्रांड्स में गिना जाता है, तो इससे एक्सपेक्ट किया जाना लाजमी है कि ये प्रोडक्ट्स भी टॉप नॉच होने वाले हैं अपने प्राइस सेगमेंट्स। चलिए दोस्तों, अब देखते हैं कि आप इन tv से क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों, leaks की माने तो ये टीवीज़ दो पैनल में आपको ऑफ़र किए जाएंगे। एक बत्तीस इंची का पैनल होगा और दूसरा 43 इंच का पैनल ऑफ़र किया जाएगा। जो बत्तीस इंच का पैनल है वो एच डी रेजोल्यूशन में आपको देखने को मिलेगा और 43 इंच का पैनल फुल एच डी रेजोल्यूशन में होगा। तो दोनों ही पैनल्स आपको ब्लूटूथ 5.0 सपोर्ट करते हुए दिखेंगे। और अभी लेटेस्ट जो लीक आया है, ऑफिशियल लीक है वन प्लस की तरफ से, उसमें इसका प्राइसिंग वन एक्स ट्रिपल नाइन देखा गया है। सो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये वेल बिलो बीस हज़ार के आसपास से स्टार्ट होंगे tv. तो अगर हम मान के चलें रूमर्स और leaks को देखते हुए, तो आप मान सकते हैं बीस हज़ार के आसपास, पंद्रह से बीस हज़ार के आसपास बत्तीस इंच का tv देखने को मिलेगा और तैंतालीस इंच का tv थर्टी थाउजेंड तक जा सकता है। दोस्तों, यकीन मानिए, अगर इस प्राइस रेंज पर ये दोनों टीवीज आते हैं तो डेफिनेटली वन प्लस, रेडमी और रियलमी जैसे ब्रांड्स को कड़ी टक्कर देने वाला है, जो अभी इस सेगमेंट में रूल कर रहे हैं। दोस्तों, वन प्लस के ऑलरेडी दो प्रीमियम टीवीज़ मार्केट में वन प्लस ऑफर कर रहा है। इन दोनों टीवीज़ के बारे में मैं आपको बताऊं तो एक TV OnePlus fifty five Q Pro four K certified offer करता है, जो कि एक क्यू एल ई डी TV है और इसकी कीमत ninety nine thousand nine hundred rupees है, यानी कि लगभग एक लाख रुपए का tv. और दूसरा tv जो है वो OnePlus fifty five Q one four K certified है, ये भी एक क्यू एल ई डी TV है और ये वन प्लस sixty nine thousand nine hundred में ऑफ़र कर रहा है। तो आप देख सकते हैं एक लाख और सत्तर हज़ार का tv मैन्युफैक्चर करने वाली कंपनी अगर आप बीस हज़ार के सेगमेंट में आपको कोई tv ऑफ़र कर रही है तो कितनी वैल्यू उसमें मिलने वाली है। तो दोस्तों, फिंगर्स क्रॉस, देखना ही होगा इसमें कि अब कैसी क्वालिटी ऑफ़र करता है एक प्रीमियम ब्रांड जो इतने महंगे tv मैन्युफैक्चर करता है। दोस्तों, जब ये दोनों टीवीज़ लॉन्च हुए थे तो वन प्लस का एक मैकेनिकल स्पीकर फीचर बहुत टाउट किया गया था और ये काफ़ी इम्प्रेसिव फीचर भी था अपने सेगमेंट में। दोस्तों, अगर इस फीचर का एक हाईलाइट बताऊं आपको तो जैसे ही आप tv ऑफ करते थे इसके स्पीकर बॉटम से अप चले जाते हैं और जैसे ही आप ऑन करते हैं तो ऑटोमेटिकली स्पीकर्स नीचे आ जाते हैं, जिससे आपको एक सराउंड इफेक्ट देखने को मिलता है। आपको घर बैठे एक सिनेमा हॉल एक्सपीरियंस देखने को मिलता है, जो कि अपने आप में इसको खास बनाता है। दोस्तों, ये मैकेनिकल स्पीकर्स का जो फीचर है बहुत हाई एंड है और इन टीवीज़ में तो मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ जो बीस हज़ार के आसपास लॉन्च होंगे, बट हाँ, जो भी specs वन प्लस इसमें ऑफ़र करने वाला है वो काफ़ी हद तक अपने आप में टॉप नॉच होंगे, उनके साथ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया जाएगा। बट हाँ, आप टॉप एंड फीचर्स एक्सपेक्ट नहीं कर सकते इन टीवीज़ में। तो दोस्तों, मेरा सजेशन तो आपको यही है कि अगर आप 20 से तीस हज़ार की रेंज में कोई अच्छा tv एक वेल इक्विप्ड ब्रांड के साथ लेना चाहते हैं तो आप वेट कर सकते हैं इन टीवीज़ के लिए। दोस्तों, Launch Date की बात करूं तो रूमर्स के अकॉर्डिंग ये 2 जुलाई को लॉन्च होने वाला है tv, तो ज़्यादा दूर भी नहीं है कोई Launch Date. और अगर आप चाहते हैं एक अच्छा tv एक सस्ते दाम में, तो आप इस tv को ज़रूर कंसिडर कर सकते हैं। मैं खुद पर्सनली इस tv का बेसब्री से इंतज़ार कर रहा हूँ देखने के लिए कि ये tv हमें क्या रियल में ऑफ़र करता है। इतना हाइप जो इस tv के अराउंड क्रिएट किया गया है वो तो इसके आने के बाद ही क्लियर हो पाएगा कि वो इसे जस्टिफाइड कर पाता है या नहीं। तो दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। पसंद आया तो आप लाइक करें, शेयर करें वीडियो को और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें for more awesome videos like this. Till then, be cool, be calm, bye bye.